हेलो दोस्तों, मैं हूँ राम और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक हम सोशल मीडिया के लिए ऐड प्रोमो कोड डिजाइन करना सीखेंगे प्रोडक्ट के लिए, जैसे कि मैंने डिज़ाइन किया हुआ है कॉलेज बैकपैक के लिए। तो ऐसा ही कुछ क्रिएटिव और सिंपल डिज़ाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो दोस्तों आपसे ये छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जो करिएगा, ताकि आप सबको हमें कुछ नया क्रिएटिव डिज़ाइन सीखने मिले रोज़। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए Photoshop सीसी में। मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं साइज़ रखता हूँ one zero eight zero eight height से मैं seventy thousand colour mode R G B और यहाँ पे फाइल नेम देता हूँ मैं पोस्ट डिज़ाइन और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज़ आ गया। अब मैंने एक इमेज लिया हुआ है, इसका लिंक आपसे को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने इसे ऑलरेडी पीएनजी कर लिया है ताकि हमारे डिज़ाइन में देरी ना हो और आप सब ज़्यादा बोर ना हो जाओ, तो इसलिए मैंने फटाफट इसे पीएनजी कर लिया है। तो इसे मैं सेलेक्ट करूँगा और इसे इस तरह ड्रैग करके यहाँ पर रख लूँगा, इसे बिल्कुल सेंटर में रखूँगा। अब मैं इस बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से डायरेक्ट जाऊँगा मैं सॉलिड कलर में। अब मैं इसी से कलर पिक करूँगा प्रोडक्ट से, तो यहाँ से मैं आई ड्रॉपर से कलर पिक कर लेता हूँ। थोड़ा सा और डार्क लूँगा नीचे की तरफ, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं सिलेक्शन में जाऊँगा और यहाँ पे मार्केट टूल को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह एक सिलेक्शन में ड्रॉ कर लूँगा इस तरह। अब मैं यहाँ पे न्यू लेयर लूँगा इसी बैकग्राउंड कलर के ऊपर। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ से सॉफ्ट बॉक्स को चूज़ करूँगा, इसे क्लोज कर लूँगा। अब मैं इस कलर बॉक्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ से भी ये लाइट कलर पिक कर लूँगा, थोड़ा सा और ऊपर की तरफ ले लूँगा मैं। इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं ब्रश को ओपन ब्रैकेट इस तरह में थोड़ा बड़ा कर लूँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। ब्रश को थोड़ा सा और छोटा करूँगा मैं और यहाँ पे क्लिक करूँगा थोड़ा ब्राइट करने के लिए। अब मैं कंट्रोल डी करके इस सिलेक्शन को डिलीट कर लूँगा। अब मैं यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करूँगा। अब मैं इसी के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा, इसे ड्रैग करके इस लेयर के नीचे ले लूँगा ताकि इसके ऊपर ये कलर स्प्रेड ना हो जाए। तो यहाँ पे मैं ब्रश को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं ओपन ब्रैकेट से इस तरह मैं ब्रश को बड़ा करके यहाँ पे एक क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। यहाँ पे मैं अंडू करता हूँ, कुछ ज़्यादा ही ब्राइट हो गया बैकग्राउंड में, तो यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और यहाँ से थोड़ा सा नीचे की तरफ लूँगा मैं और ये इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ऊपर की तरफ इस तरह, तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। इन दोनों लेयर के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ से मैं जाऊँगा एलिप्स टूल को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह एक स्टैंड में ड्रॉ करूँगा। अब मैं कलर बॉक्स पे जाऊँगा और यहाँ से ये डार्क कलर पिक कर लूँगा। इसका कोड आप सभी को दिखा देता हूँ जो कि मैंने इसी प्रोडक्ट से पिक किया हुआ है। ये रहा इसका कोड, इसे क्लोज करूँगा, इसे भी क्लोज कर लूँगा। अब मैं यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करूँगा और इसे बिल्कुल इस तरह में सेंटर में रख के इसे एडजस्ट कर लूँगा। कंट्रोल टी करूँगा, थोड़ा सा मैं इसे छोटा करूँगा, इंटर करूँगा, कंट्रोल ए करके मैं इसे सेंटर में चेक करूँगा तो यहाँ पे अलाइन का पैनल एक्टिवेट हो जाएगा। इसे सेंटर में ले लूँगा, कंट्रोल डी करके इस सिलेक्शन को डिलीट कर लूँगा।
अब मैं इसी का एक डुप्लीकेट लिखाऊंगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा और शिफ्ट डाउन एरो से इस तरह मैं इसे नीचे ले लूँगा। अब मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा और यहाँ से थोड़ा सा मैं डार्क कलर ले लूँगा नीचे की तरफ जाके इस तरह और ओके करूँगा। अब मैं इसे ड्रैग करके इसके नीचे ले लूँगा, इस लेयर के नीचे, तो इसके नीचे आ जाएगा। डिज़ाइन को थोड़ा बड़ा करूँगा ताकि आप सबको दिखे। अब मैं इसी के ऊपर एक न्यू लेयर लूँगा फिर से ताकि ये मर्ज ना हो जाए। अब मैं यहाँ पे रेक्टेंगल को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह रेक्टेंगल ड्रॉ करके इन दोनों लेयर को मैं मर्ज कर लूँगा। इसी पर डबल क्लिक करूँगा और यहाँ नीचे वाले कलर को लूँगा तो ये मर्ज हो जाएगा इसके अंदर। ओके करूँगा तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह दिखा है दोस्तों। अब मैं इसी रेक्टेंगल को सिलेक्ट करूँगा इस तरह और इसे एक डुप्लीकेट लिखा हूँ, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, कंट्रोल टी करके मैं इसे शिफ्ट पकड़ कर रखूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं इसे बड़ा कर लूँगा नीचे की तरफ ला के इस तरह इंटर करूँगा। टॉप लेयर पे एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ पे मैं जाऊँगा ब्रश में, जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, और यहाँ पे मैं थोड़ा सा मैं नीचे की तरफ आके ब्राइट कलर लूँगा, सब कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं ब्रश को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, काफ़ी बड़ा लग रहा है मुझे, और यहाँ पे इस तरह क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं इस बैग को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे कंट्रोल जे करके साइड डुप्लीकेट लिखा लूँगा। नीचे लेयर को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लूँगा मैं, कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ पे इस पॉइंटर को पकड़ के यहाँ पे रखूँगा। ये पॉइंटर आप सभी को ना दिखे तो यहाँ पे अनचेक रहेगा, तो इसे चेक कर लीजिएगा। अब मैं इसे ड्रैग करके यहाँ पे रख लेता हूँ, राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा तो ये बैग नीचे की तरफ आ जाएगा। अब इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा शिफ्ट पकड़ के और थोड़ा सा मैं अप एरो से इसे ऊपर ले लूँगा। इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करके नीचे वाले को थोड़ा सा ऊपर की तरफ मैं मर्ज कर लूँगा। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और इस वाइट बॉक्स पे क्लिक करूँगा। यहाँ से जाऊँगा ब्रश में, जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, इसे इस तरह मैं इरेज कर लूँगा। इस ब्लैक कलर को ऊपर रखूँगा मैं और वाइट को नीचे, और यहाँ से मैं ब्रश को छोटा करके इस तरह मैं इसे इरेज कर लूँगा। अब मैं इसी के नीचे एक न्यू लेयर लूँगा फिर से और यहाँ पे मैं जाऊँगा कलर बॉक्स पे और इसी से रिलेटेड मैं डार्क कलर लूँगा नीचे की तरफ आके, इसका कोड यहाँ पे आ जाएगा। ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और कंट्रोल टी करके मैं शिफ्ट पकड़ूंगा और यहाँ पे इस तरह से बेंड कर लूँगा और यहाँ प्रोडक्ट के नीचे रख के इसे शिफ्ट पकड़ के इस तरह मैं स्ट्रेच कर लूँगा और इसे बिल्कुल सेंटर में रखूँगा मैं। अब मैं ये ऊपर वाले एलिप्स टूल को सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे चेक कर लूँगा, इसी का एक डुप्लीकेट लिखा हूँ, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे एलिप्स टूल को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसका बॉर्डर ले लूँगा मैं, यहाँ कलर बॉक्स पे क्लिक करूँगा और वाइट कलर ले लूँगा, ओके करूँगा और यहाँ पे इसका बॉर्डर मैं बढ़ा लूँगा थोड़ा, यहाँ पे मैं टू थ्री तक रखता हूँ, इस तरह इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे मास्किंग ऑन करूँगा और इस वाइट बॉक्स पे क्लिक करूँगा, यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑर्डर में सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, इसे इस तरह मैं इरेज कर लूँगा। यहाँ पे मूव टूल सेलेक्ट करूँगा तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरीके का। अभी ये जो कलर स्प्रेड हो रहा है इसे मैं ड्रैग करके नीचे ले लूँगा तो ये ऊपर आ जाएगा। थोड़ा सा इसका फील कम कर लेता हूँ बॉर्डर का, यहाँ से इस तरह मैं, और इंटर करूँगा। तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके का दोस्तों। कंट्रोल जीरो करके मैं डिज़ाइन पे आऊँगा। अब मैं क्या करूँगा, इन सारे लेयर को मैं सेलेक्ट करूँगा, शिफ्ट पकड़ूंगा तो ये सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। अब मैं राइट क्लिक करूँगा, इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा तो ये सारे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब मैं इसी का एक डुप्लीकेट लगाऊँ, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ पे मैं इस तरह एक छोटा करके लेयर रख लूँगा। इस तरह मैं बिल्कुल राइट साइड में रखूँगा, थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ मैं, इस तरह मैं अगर रखूँगा, थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ शिफ्ट अप एरो से। इसी का एक डुप्लीकेट क्लिक करूँगा अल्ट प्रेस करके और एक लेफ्ट साइड में रख लूँगा मैं। तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरीके से दोस्तों। अभी एक और मैं डुप्लीकेट क्लिक करूँगा अल्ट प्रेस करके और बिल्कुल यहाँ पे नीचे की तरफ रख लूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर जो कि मैंने एक इमेज रखा हुआ है, इसे सेलेक्ट करूँगा और इसे ड्रैग करके यहाँ पे ला के रख लूँगा। इसे इस तरह कॉर्नर में रखूँगा। अब मैं यहाँ पे कंट्रोल होल्ड करके रखूँगा और क्लिक करूँगा तो यहाँ चारों तरफ एक सिलेक्शन ऑन हो जाएगा। तो ये हमारा सिलेक्शन ऑन हो गया। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे सॉलिड में और सॉलिड में जाकर एक सॉलिड कलर ले लूँगा और यहाँ पे एक कलर ले लूँगा इसे से रिलेटेड बैकग्राउंड से डार्क कलर, उसे एक करूँगा और नीचे वाले लेयर को ऑफ कर लूँगा। अब मैं इसे भी राइट क्लिक करूँगा और इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा। मैं जाऊँगा फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा ब्लर ऑप्शन में जाके ग्रोशियन वाले को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसका ब्लरनेस थोड़ा बढ़ा लूँगा मैं इस तरह और ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे इसका ओपेसिटी कम कर लूँगा इस तरह, मैं थोड़ा सा रखूँगा, मैं फिफ्टी तक रख लेता हूँ मैं इस तरह, इंटर करूँगा। तो ये डिज़ाइन में कुछ इस तरह दिखा है दोस्तों। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा टेक्स्ट मैनेज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे फटाफट मैं टेक्स्ट ला कर रख लेता हूँ। तो ये मैं यहाँ पे टेक्स्ट ले लिया, कंट्रोल टी करके इसे थोड़ा सा मैं बड़ा कर लूँगा मैं इस तरह, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे control shift alt E press करूँगा तो ये हमारा डिज़ाइन कंबाइंड हो जाएगा। अब मैं थोड़ा सा इमेज में जाके इसे करेक्शन कर लेता हूँ। तो यहाँ से जाऊँगा मैं वाइब्रेंस में और यहाँ से इसका सेचुरेशन थोड़ा सा मैं बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं, और यहाँ पे वाइब्रेंस थोड़ा बढ़ा लूँगा, ओके करूँगा। अब मैं फिर से इमेज में जाके यहाँ से जाऊँगा मैं एक्सपोजर में और यहाँ से थोड़ा सा इसका ऑफसेट बढ़ाऊँगा मैं, ज़्यादा नहीं, और यहाँ से इसका गामा थोड़ा बढ़ा लूँगा मैं इस तरह और यहाँ पे ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा मैं कैमरा रॉ में और यहाँ से जाऊँगा मैं इफेक्ट में और यहाँ से इसका टेक्सचर बढ़ाऊँगा थोड़ा और यहाँ पे क्लियरिटी और यहाँ पे थोड़ा सा विग्नेट को बढ़ाऊँगा मैं, ज़्यादा नहीं, इस तरह, और गेन को भी थोड़ा बढ़ा लूँगा मैं, फोर तक रखता हूँ और इसे क्लोज़ करूँगा। अब मैं आऊँगा यहाँ लाइट में और यहाँ से थोड़ा सा मैं इसका शेडो में बढ़ा लूँगा इस तरह और यहाँ पे ओके करूँगा। तो फाइनली दोस्तों ये जाना मैं रेडी हुआ सोशल मीडिया ऐड पर पोस्ट के लिए। तो दोस्तों ये जाना आपसे कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके।